शराब मदिराद दारू एक ऐसा पे जो सदियों से आदमी के सुक दुख का साथ ही रहा है देसी ठर्रे से लेकर बरसों से सहेज कर रखी गई शराब लेकिन अच्छी और उत्तम गुडवत्ता वाले शराब की कीमत भी पैसे ही होती है तो जनाब अगर आप भी रखते हैं शर की जाती है और केवल पचास बोतले ही एक वर्ष में बाहर निकाली जाती है जाहिर जी बात है कि अगर केवल पचास बोतले ही उपलब्ध होंगी तो कीमते भी वैसी ही होंगी ग्रेंट फिडिच की एक बोतल के लिए आपको 16,000 डॉलर्स चुकाने पर सकते हैं जो ज्याद में जितने खुबसूरत दिखती है कीमत में भी उतनी ही खुबसूरत है आपको शराब खरीदने के लिए लगबख 17,500 डॉलर्स त्यानी की 11,000 रॉपए से उपर की राशी खर्च करनी होगी नंबर आठ पर है मेकलन की 60 वर्ष पुरानी सिंगल मॉल्ट पिसकी दिखने में मेकलन फाइन एंड रेयर अब नाम में ही रेयर है यानि तुडलप तो जाहिरे की कीमत भी कमना होगी इस शराब के लिए आपको 75,000 डॉलर्स यानि 45,000 रॉपए खर्च करने पड़ सकते हैं यानि आपके घर की कीमत तभी तो कहते हैं दारू घर भार लुटवा देती है न क्योंकि इसकी कीमत है 1,60,000 डॉलर्स यानि 1,17,000 रॉपए नमबर पांच पर है 62 साल पुरानी डालमोर्स कोच विस्की इस विस्की को लिक्ट गोल्ड भी कहा जाता है लकडी के बकसे में मौझूद इस शराब को बनाने में 100 घंटों से भी ज्यादा का समय लगता है इस श इसकी को 1942 में बनने के लिए रखा गया था यानि जब आपके दादा जी भी जवान रहे होंगे ये शराब दुनिया के दुरलब शराब में से एक है और इसकी कीमत जानकर आपके होश हूड सकते हैं इसकी कीमत है 4,60,000 डॉलर्स नमबर तीन पर है 105 साल पुरानी मास्टर आ कीला ले हातों से बनी ये बॉटल एक लीटर में उपलब्ध है इस बॉटल का आदा हिस्सा शुद प्लैटिनम और आदा हिस्सा शुद वाइट गोल्ड से बना होता है दुन हिस्सों को एक ठोस प्लैटिनम एंबलम से जोड़ा जाता है इस बॉटल की कीमत में आप दो की शराब है और इसे जैनेलर जोज द्वारा पैक किया जाता है यह शराब 1776 में बनाई गई और सौ वर्षों से ज्यादा समय बैरल्स में रही इसी 24 कैरट गोल्ड और प्लैटिनम से बनी बॉटल में डाला गया इसे बाद में 65 सो हीरो से सुसर्जित किया गया अब ऐसी श ज्यादा तो आपने देखा शराब के शौक आसान नहीं है इसलिए बेतर है महबुबा की आंके शराब से दोस्तों शराब पर अपने विचार आप नेचे कमेंट्स में भी दे सकते हैं वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेर जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक् करना ना भूले